हेलो फ्रेंड्स, एक नई वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे COP-26 सम्मेलन के बारे में। COP-26 सम्मेलन के बारे में ये कहाँ हुआ, कब हुआ और आ, इसमें जो हमारे देश की ओर से किसने इसमें भाग लिया, ठीक है, तो इसको आज हम देखने वाले हैं और इससे कई सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बने हैं अभी तक और आने वाले समय में भी बनेंगे, तो इसलिए ये COP-26 बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब मैं आपको पहले ही बता देता हूँ ये क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि इसमें पंचामृत का एक मंत्र दिया गया, पंचामृत का मंत्र दिया गया। इस पंचामृत को अगर जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो अगर अंत तक देखेंगे तो निश्चित आपको पंचामृत के बारे में समझ आएगा। इसके साथ ही कुछ और भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हम बताने वाले हैं जो कि एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, COP-26 का जो सम्मेलन हुआ, मीन्स ये जो सम्मेलन था 26वां सम्मेलन था, ठीक है। ये जलवायु परिवर्तन को लेकर के इसमें आ, देखा जाता है और सम्मेलन किया जाता है, ठीक है। तो ये जो सम्मेलन हुआ फ्रेंड्स, पहला पॉइंट यहाँ से क्या बनेगा, ये कहाँ पे हुआ। पहला पॉइंट क्या बनेगा, ये जो COP-26 का सम्मेलन हुआ है कहाँ पर हुआ है, ये हुआ है ग्लासगो में। कहाँ पर हुआ है, ग्लासगो। और ये ग्लासगो फ्रेंड्स कहाँ पड़ता है, ग्लासगो पड़ता है स्कॉटलैंड में। कहाँ पड़ता है, स्कॉटलैंड। स्कॉटलैंड कहाँ पड़ता है, ये यूरोप में पड़ता है। ओके, तो COP-26 का जो सम्मेलन हुआ है वो ग्लासगो स्कॉटलैंड में हुआ है। ये कब हुआ है, ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है, कब हुआ, तो एक नवंबर, एक नवंबर 2021 को हुआ है। यानी कि ये छब्बीसवां जो है, छब्बीसवां COP-26 सम्मेलन जो है ये 2021 का सम्मेलन है। अब 2022 में भी आने वाले समय में सम्मेलन होगा और 2022 में जो सम्मेलन होगा, 2022 में जो सम्मेलन होगा उसकी मेजबानी एक अफ्रीकी देश करेगा और उसका नाम है मिस्र। मिस्र देश मेजबानी करेगा जो कि अफ्रीकी देश है। क्या है, अफ्रीकी देश है, यानी कि अफ्रीका का, अफ्रीका महाद्वीप का देश है, अफ्रीकी देश। ओके, तो 2022 में जो सम्मेलन होगा वो होगा COP 27, COP 27, ठीक है। तो ये COP 27 का जो सम्मेलन होगा ये मिस्र में होगा जो अफ्रीका महाद्वीप में पड़ता है। ओके, तो आगे हम बात करेंगे, इसके अलावा ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि 2023 में एक और सम्मेलन इसका जो होगा COP 28, COP-28 का जो सम्मेलन होगा वो 2023 में होगा फ्रेंड्स। और ये इसकी जो मेजबानी करेगा वो कौन करेगा? तो ये मेजबानी करेगा यूएई। अब यूएई जो है यूनाइटेड अरब अमीरात, तो ये जो है ये किस महाद्वीप में पड़ता है ये आप लोग कमेंट करके बताइएगा। ओके, तो ये तो था, ये 28वां है जो कि 2023 में होने वाला है। अब देखिए COP-26 सम्मेलन में हमारे देश की तरफ से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसमें भाग लिया। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, इसको याद रखिए किसने भाग लिया, नरेंद्र मोदी, प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसमें हिस्सा लिया था। और इन्होंने यहाँ पर ये क्यों इस, इस सम्मेलन में क्यों इनका अहम योगदान रहा, क्यों? क्योंकि उन्होंने मंत्र दिया था, दिया था पंचामृत, पंचामृत, पंचामृत नाम का एक मंत्र दिया। और ये पंचामृत फ्रेंड्स क्या है अभी हम इस पर डिस्कस करने वाले हैं, लेकिन इसका कुछ और एक और हम फैक्ट्स देख लेते हैं कि ये जो COP-26 सम्मेलन है इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बोरिस जॉनसन के द्वारा, प्रधानमंत्री narendramodi plus Boris, Boris Johnson, Boris Johnson friends किस देश के प्रधानमंत्री हैं क्या आपको पता है? बोरिस जॉनसन, बोरिस जॉनसन जो है इन दोनों लोगों ने मिलकर के एक यहाँ पर क्या आ, कह सकते हैं, जैसे अपने देश में कहते हैं एक नारा दिया, उस टाइप में एक उसको क्या बोलेंगे कि एक पहल की शुरुआत की। किसकी? एक पहल की शुरुआत की। और वो पहल फ्रेंड्स क्या है? वो पहल है one sun, O N E one sun one world और वन ग्रिड। ये जो पहल की शुरुआत की है ये हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और यूके के प्रधानमंत्री, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन, इन दोनों लोगों ने मिलकर के एक नई पहल यहाँ पर, अ, शुरुआत की है। पहल की शुरुआत की, वो क्या है? One sun one world one grid. ये जो पहल है इसकी शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बोरिस जॉनसन ने मिलकर की है। इसके साथ ही यहाँ पर, अ, जो अमेरिका से भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि इस COP-26 सम्मेलन में अमेरिका 101वां देश बन गया है, 101वां देश बन गया है जिसने अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन पर अपने हस्ताक्षर कर दिए हैं। अब अंतरराष्ट्रीय, सौर गठबंधन, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन पर हस्ताक्षर करने वाला 101वां देश बन गया है। ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन पर हस्ताक्षर करने वाला 101वां देश कौन सा बन गया है? अमेरिका बन गया है फ्रेंड्स। कौन बन गया है? अमेरिका। तो ये कुछ और पॉइंट्स थे जहां से प्रश्न पूछा जा सकता था। मैंने आपको बताया है जो COP-26 सम्मेलन हुआ वो कहाँ हुआ? ग्लासगो स्कॉटलैंड में हुआ है और 1 नवंबर 2021 को हुआ। इसके साथ ही 2022 में जो 27वां COP-27 जो सम्मेलन होगा वो उसकी मेजबानी मिस्र देश की करेगा, यानी कि जो एक अफ्रीकी देश है। 2023 का जो COP-26 सम्मेलन होगा इसकी मेजबानी यूएई करेगा, ठीक है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पंचामृत नाम का एक मंत्र दिया और इसमें पांच, आ, पांच लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं जिसे पंचामृत नाम दिया गया है। इसके साथ ही नरेंद्र मोदी और बोरिस जॉनसन ने मिलकर एक नई पहल की शुरुआत की। उस पहल का नाम है one sun one world and one grid. इसके साथ ही अमेरिका जो है 101वां देश बन गया है अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन पर हस्ताक्षर करने वाला। अब देखिए फ्रेंड्स, अब यहां पर हम आपको बताने वाले हैं जो पंचामृत, पंचामृत का जो मंत्र दिया है किसने दिया है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। इसलिए भारत का जो योगदान है COP-26 में और ज्यादा बढ़ गया है, ठीक है, क्योंकि पंचामृत है ये हर एक, आ, देश को इस प्रकार के अपने कुछ मंत्र देने चाहिए। ये मंत्र नहीं, असल में ये कोई मंत्र नहीं, आप किताब में पढ़ेंगे मंत्र लिखा हुआ है इसमें तो, लेकिन ये कोई मंत्र नहीं है, ये लक्ष्य है। भारत ने अपने 5 लक्ष्य निर्धारित किए हैं, 1 2 3 4 5, 5 लक्ष्य निर्धारित किए हैं, जिनमें से 4 लक्ष्य जो हैं, 4 लक्ष्य जो हैं 2030 तक। मैं इधर लिखना नहीं चाहूंगा, एक बार में ही लिख देता हूं। 2030 तक 4 लक्ष्य हासिल करेगा और जो पांचवा है ये 2070 तक हासिल करेगा। अगर आप लोग पढ़े होंगे तो इसका आंसर कुछ आने लगेगा आपके माइंड में। तो देखिए 2030 तक जो पहला लक्ष्य भारत सरकार ने रखा है वो गैर जीवाश्म ईंधन, गैर जीवाश्म ईंधन का लक्ष्य रखा गया है 2030 तक। और इसमें क्या होगा, इस गैर जीवाश्म ईंधन की जो क्षमता है, क्षमता 500 गीगावाट 500 गीगावाट तक पहुंचाना, 500 गीगावाट तक गैर जीवाश्म ईंधन पहुंचाने का 2030 तक लक्ष्य रखा गया है, ठीक है। तो दूसरा जो लक्ष्य रखा गया है, दूसरा लक्ष्य ये रखा गया है कि जो कुल आ, कुल जो अपनी ऊर्जा है, ठीक है, जो भारत कुल ऊर्जा उपयोग करता है उसका 50 प्रतिशत कुल ऊर्जा का 50 प्रतिशत ऊर्जा जो है, कुल ऊर्जा की 50 प्रतिशत ऊर्जा अक्षय ऊर्जा अक्षय ऊर्जा से से पूर्ति करेगा। मतलब जो भारत में कुल ऊर्जा का उपयोग होता है उसका 50 परसेंट ऊर्जा वो ऊर्जा होगी जो अक्षय ऊर्जा होगी, ठीक है। जो तीसरा लक्ष्य रखा गया है, तीसरा लक्ष्य यहाँ पर जो रखा गया है वो ये है कि जो 2030 तक 2030 तक भारत अपने जो अनुमानित कार्बन उत्सर्जन होगा, अनुमानित कार्बन उत्सर्जन में वन बिलियन की कमी करेगा। अनुमानित अनुमानित कार्बन उत्सर्जन, अनुमानित कार्बन उत्सर्जन में वन बिलियन की कमी करेगा। कितनी? वन बिलियन की कमी करेगा, वन बिलियन की कमी करेगा, ठीक है, वन बिलियन टन की कमी करेगा, सॉरी। जो अनुमानित कार्बन उत्सर्जन होगा 2030 तक, ठीक है, उसमें वन बिलियन टन कार्बन की कमी करेगा, ठीक है, टन की कमी करेगा। इसके साथ ही जो अपना चौथा लक्ष्य है, चौथा लक्ष्य क्या है, 2030 तक अपनी अर्थव्यवस्था की, 2030 तक अपनी अर्थव्यवस्था, अपनी अर्थव्यवस्था, अपनी अर्थव्यवस्था की कार्बन तीव्रता को 45 प्रतिशत तक कम करेगा। अपनी अर्थव्यवस्था की कार्बन उत्सर्जन की जो मात्रा है, कार्बन उत्सर्जन की मात्रा में 45 प्रतिशत से भी कमी करेगा, ठीक है। और जो पांचवा लक्ष्य रखा गया है पंचामृत के अंतर्गत वो ये है 2070 तक भारत जो है कार्बन उत्सर्जन के मामले में नेट जीरो हो जाएगा, नेट जीरो लक्ष्य हासिल कर लेगा, नेट जीरो लक्ष्य हासिल करेगा। तो ये थे पंचामृत के अंतर्गत पाँच पॉइंट्स, ठीक है, जिन्हें मिलाकर के पंचामृत नाम दिया गया है। पहला क्या है, गैर जीवाश्म ईंधन की क्षमता 500 गीगावाट तक बढ़ाएगा, ठीक है। इसके साथ ही कुल ऊर्जा की 50 प्रतिशत ऊर्जा वो ऊर्जा होगी जो अक्षय ऊर्जा से प्राप्त की जाएगी, ठीक है। तीसरा, अनुमानित कार्बन उत्सर्जन में वन बिलियन टन की कमी करेगा। 2030 तक जो अनुमानित कार्बन उत्सर्जन है उस कार्बन उत्सर्जन में वन बिलियन टन की कमी करेगा। और चौथा है, अपनी अर्थव्यवस्था की कार्बन उत्सर्जन की जो मात्रा है उसमें 45 प्रतिशत से भी कमी करेगा। ये 2030 तक लक्ष्य रखा गया है, लेकिन 2070 तक का जो लक्ष्य लिया गया है इसमें वो क्या है, भारत नेट जीरो लक्ष्य हासिल कर लेगा कार्बन उत्सर्जन के मामले में। कुछ अन्य देशों ने भी इसमें इसी प्रकार के अपने लक्ष्य रखे हुए हैं, हमें उनको इस वीडियो में नहीं जानकारी दूंगा, ठीक है। तो अगली वीडियो में हो सकता है मैं वो भी बताऊं, ठीक है। तो इससे पहले जो हमने आ, कल वीडियो अपलोड हुआ है, ठीक है, उस वीडियो को भी आप लोग जरूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। उसमें मैंने आप लोगों को रामसर स्थल की जो आ, सूची है उसमें अभी भारत के दो और नए आर्द्र भूमियों को जोड़ा गया है, जिसमें से एक तो अपना गुजरात का है और एक अपना उत्तर प्रदेश का। उत्तर प्रदेश का जो है वो बखीरा आ, आ, राष्ट्रीय अभ्यारण्य या वन्यजीव अभ्यारण्य, ठीक है। तो ये दो जो हैं ये अड़तालीसवां और उनचासवां जोड़ा गया। उनचासवां जो है वो अपने उत्तर प्रदेश का बखीरा राष्ट्रीय उद्यान है और जो अड़तालीसवां जोड़ा गया है वो है खिजाड़िया पक्षी अभ्यारण्य, ठीक है, जो गुजरात राज्य में पड़ता है। इसके साथ ही अभी तक जो टोटल थे विश्व में रामसर स्थल की सूची में टोटल आर्द्र भूमियां थी वो 2400 थी और अभी प्रेजेंट टाइम में 2404 हो गई हैं। ओके, तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। इसके साथ ही चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए नमस्कार।